हेलो डॉस्टो पी एलेस गाईज लाइक कॉमेंट और शेय भी कर दिया करो, थोड़ी कृपा हम चाहते है अपकी, पी एलेस सब्सक्राइब कर लो कलकी और रुद्र एक साधारन से इनसान थे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं उनका घर आदित्य जी की कमाई से चल रहा था लगता है, फाइल पढ़ते पढ़ते अश्व के चहरे पर एक अजीब सी मुस्कान आ जाती है, अब तुम लोगों को पता चलेगा अश्व आहुजा से पंगा लेने का मतलब अपनी जिंदगी खुद अपने हाथों से बर्बाद करना, और वो तुम कर चुके हो, अब तु की पूरी जिंदगी बर्बाद करनी है, इस तरह बर्बाद करनी है, वो चाहकर भी सुधार न पाए, ओके बॉस, बोल कर फोन काट जाता है, अश्व दुबारा किसी को कॉल कर बोला, हेलो मिस्टर अवस्थी, मैं आपके कॉलेज में कुछ इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, आखे मैं भी तो उसी कॉलेज में पढ़ा हूँ, कॉलेज की याद है, जो मुझे अपने कॉलेज के पास बुलाती है, येस मिस्टर अहुजा, ये तो हमारे सौभागे की बात होगी, इतने बड़े कॉलेज में आपका कॉन्ट्रिब्यूशन, कॉलेज को और भी ज़्याद मुझे किसी स्टुडेंट की इंफॉर्मेशन चाहिए थी, दरसल मेरे ऑफिस में हमारे बहुत पुराने एमपलाई के बेटे ने आपके कॉलेज के लिए अपलाई किया है, मुझे जानना था, उसे इंडिया की कौन सी ब्रांच मिली है, या शो आप मुझे उसकी डिटेल् मिस्टर अवस्थी ने कहा, अश्वा, अपने फोन से अवस्थी को मैं कर देता है, मैं टोन के साथ ही अवस्थी के हाथों की उंगलिया कीबोर्ड पर नाचने लगती है, मिस्टर अवुजा, I catch him, and he is a brilliant student, और वो हमारे कॉलेज में एडम मियन ले रहा है, ये हमारे मिस्टर अवस्थी आपने मेरी बहुत हेल्प की है, वो मेरे इंपलाई बहुत ही ज्यादा खुददार है, तो वो मेरी हेल्प नहीं लेंगे, इसलिए मैं मुम्बई ब्रांच में इंवेस्ट करूंगा साथ ही उसे लड़के की हेल्प भी हो जाएगी, बोलकर अश्वा फ वो वकील रिवा के पैर पकड़ कर माफी मांग रहा था, लेकिन रिवा का मूड उसे अच्छी तरह से पीटने का कर रहा था, लेकिन अपनी मम्मी को दिये प्रोमिश की बजा से वो शांत रहती है, वो सिर्फ सुशांत को देख रही थी, अबे चल हमारी दीदी जी के पैर को गंदा मत कर, बोलकर सुशांत इस वकील के कॉलर को पीछे से पकड़ कर घसीता हुआ बाहर ले जाता है, वकील को बाहर फेक कर बोला, तुने बहुत गलत पंगा ले लिया, वकील शुक्र मना तु सलाखों के पीछे नहीं है, तेरा सिर्फ लाइसेंस कैंसल हुआ है, कित वकील की बोलती बंध हो जाती है, और वो चुक्चाप वहां से चला जाता है, फैमिली मेंबर्स को छोड़कर सभी गेस जा चुके थे, रीवा शर्मा कर सबसे मिल रही थी, रीवा का ऐसा रूप देखकर रोमिल अपनी आखों में चमक और आसु दोनों लेकर रीवा को दे प्यारी लड़की में बदल जाएगी, मुझे मेरी बेटी किसी प्रिंसेस से कम नहीं लग रही है, देखो इन कपडों में वो कितनी खूबसूरत लग रही है, एक मिनट रोमिल चौब कर बोले, रीवा यहां सारी पहन कर आई थी और मैं उसे जी भर कर देख भी नहीं पाय मेरी बच्ची बहुत प्यारी लग रही थी, मैं CCTV फुटज में देख लूँगा, रोमिल का बहेवियर देख कर आध्या को अपने दूसरे बच्चे की उम्मीद जागने लगी, उनकी आखों में अपने पहले हनीमून की सारी यादे घूमने लगती है, स्वीट मेमरी से घर की हो गई है, आध्या की बात सुनकर रोमिल एमोशनल हो जाते है, रीवा सबसे मिल जरूर रही थी, लेकिन उसका ध्यान अपनी मां की तरफ ही था, रोमिल आध्या को गले लगा कर बोले, हाँ हमें अब रीवा छोड़ कर चली जाएगी, हमें अपने बच्चे की कमी मह हैसूस नहो, इसलिए हम एक और रीवा को अपनी फैमिली में शामिल करेंगे और हम उसका नाम रीवा टू रखेंगे, रोमिल की बाते सुनकर आध्या के चहरे पर एक बहुत लंबी मुसकान आ जाती है, आध्या एक लंबी स्माइल करके रीवा को देखती है, दूसरी उसकी लाइफ में पहला ऐसा लड़का था जो उसकी बेव कुफिया को जेल भी रहा था, और उसको अंदेखा भी कर रहा था, अगली बारी हमारी है स्वीट हार्ट, तुम तयार हो ना, मैं तयार हूँ, तुम भी अपना डिसिजन जल्दी से ले लो, रीवा और मैं दोनों एक घर में आ जाएंगे, तो घर स्वर्ब जैसा हो जाएगा, रैबिट शर्मा कर बोली, दूर हटो पनौती कही कि, जवजिती गले पड़ी का रही हो थोड़ा प्यार से किया बात कर ली, तुम तो मेरी कुंदली पर साप सीधी खेलना चाहती हो, भगवान बचाए ऐसे प पहले एजुकेशन कम्पीट करो तब सोचना शादी के बारे में, रुद्र रैबिट की हसी उड़ा कर बोला, तुम्हें किसने कहा कि मैं बच्ची हूँ, मैं पूरे 22 साल की हूँ, 22 साल की समझे तुम और मैं किसी स्कूल में नहीं पढ़ती, मैं अपने कॉलेज में B.A.C. अब मैं M.A.C. पढ़ने के लिए मुंबई जा रही हूँ, बेवकूफ आदमी, रैबिट मूँ बना कर बोली, रुद्र अपने मन में बोला, इस लड़की को ये कैसे पता कि मैं मुंबई जा रहा हूँ, ये लड़की भी मुंबई जा रही है, चक्कर क्या है, इसने मेरे पीछे जासूस तो नहीं छोड़ रखे क्या, हो भी सकता है, जिस तरह से ये गुंडों को कपडों की तरह धो रही थी, उसे हिसाब से तो ये कुछ भी कर सकती है, मुझे इससे बचकर रहना होगा, कही अकेले पाकर इसने मेरी इज़त पर नहीं, नहीं, रुद जल्दी से रैबिट से दूर हो जाता है, और अजीब नजरों से रैबिट को देखने लगता है, आदित्य रुद के पास आकर बोले, बेटा अब हमें चलना चाहिए, अब तो शादी भी हो गई, हमें रोमिल जी से बोलना चाहिए, कि वो अपनी बेटी को विदा कर दे, हम रीवा को अपने साथ अपने घर ले चलेगे, हाँ पापा मैं अभी बात करता हूँ, बोलकर रुद रोमिल जी की तरफ चला जाता है, कल की रीवा के पास आकर बोला, बटरफलाई अब हमें अपने घर चला चाहिए, अब सब कुछ हो गया, अब हम घर चलते है, कल की नेता ही कहा था उसके फोन पर कॉलेज अलोटमेंट का मैसेज आ जाता है, कल की जल्दी से अपना मैसेज बॉक्स ओपन करके देखता है, तो उसमें उसे कॉलेज मुंबई ब्रांच वाला ही मिला था, जैसा की अवस्थी ने अश्वर से कहा था, रीवा भी अपनी एक आइब्रो उचका कर मुबाइल में उस मेसेज को पढ़ लेती है, रीवा मन में बोली, ओ मिस्टर हस्बैन को मुंबई ब्रांच मिली है, वो भी मेरा ही कॉलेज, अब तो उनके साथ पढ़ने में और भी ज्यादा मजा आएगा, बटरफलाई, वाई आ यू स्माइलिंग, कल की ने कहा, वन यू कल की को बहुत ही प्यार से देख रही थी, एक 19 साल की क्यूट सी लड़की रीवा के पास आकर बोली, दीदी जी आपके हस्बैन तो बहुत ही प्यारे है, आप दोनों की जोड़ी यूनिवर्स में सबसे अच्छी है, ये मेरी तरफ से आपके लिए छोटा सा गिफ्त, बानी ओमर 19 साल, बहुत क्यूट हाइट, पांच फूट तीन इंच, रंग गोरा कंधे तक बाल, काली आखे, पेंटिंग बनाने में गोल्ड मेडलिस्ट, बानी ने रीवा और कलकी की शादी के जोड़े में एक पोट्रेट बनाई थी, जो दिखाने में एकदम जीती जाकत लग रही थी, कलकी उसे पोट्रेट को देखकर बोला, यू आर वेरी टैलेंटेट बानी, बहुत खूबसूरत पोट्रेट बनाया है, तुम्हें तो आर्ट में अपना फ्यूचर बनाना चाहिए, हाँ जी जा जी मैं परसो, अमेरिका जा रही हूं, वहां मुझे अपनी आ रख कर उसका सिर्ष सहला देता है, कलकी का अच्छा नेचर देखा कर सभी सर्वेंट कुछ न कुछ कलकी और रीवा के लिए लेकर आने लगे, कलकी और रीवा के पास 20-25 लोगों की भीर जमा हो जाती है, उन सब में से एक ने कहा, हमारी दीदी की तरह हमारे जीजा जी भी बहुत अच्छे हैं, हमें तो दर लग रहा था, कहीं हमारे जीजा जी घमंडी ना हो, और हमारे दीदी से शादी करने के बाद वो बदल ना गए हो, तो एक ने कहा, मुझे तो ऐसा लग रहा था, जीजा जी जितनी सुन्दर है ना उसके ओलाती का नेचर होगा, मतलब जि सुन्दर जीजा जी उतने ही ख़रूस इनका नेचर लेकिन नहीं तो बहुत ही अलग है ये तो बिल्कुल हमारे जैसे हैं और हमारी दीदी तो दुनिया में सबसे प्यारी है, अब तो हमें सबसे प्यारी जीजा जी भी मिल गए हैं, कलकी उन लोगों की बाते सुनकर बहु रोमिल का रियेक्षन तो ऐसा था जैसे उन्होंने आज से पहले ऐसी कनही नहीं देखी लेकिन आध्या को वो हसी कुछ जानी पहचानी लगी थी आध्या ने प्रतीक की तरफ देखा कलकी और प्रतीक की हसी एकदम सेम थी आज प्रतिग्या का बेटा जिंदा होता हो बिल्कुल कल की जैसा ही होता किस्मत की बात है प्रतीक का बेटा आदित्य जी के घर ही पैदा होना था आध्या अपने मन में बोली आदित्य जी रोमिल के पास आकर बोले रोमिल जी हमें एजाज़त दीजिए अब कुछ अच्छे से हो गया है तो हम अपनी बेटी को अपने साथ ले जाना चाहते है रोमिल जी आदित्य को गले लगा बोले आप अपनी बेटी को ले जाए लेकिन हमारे बेटे को आप साथ बेटे को खाली हाथ कैसे ले जा सकते हूँ हो रोमिल की बात सुनकर आदित्य उन्हें कन्फ्यूज होकर देखने लगते है रोमिल एक फाइल आदित्य जी को देकर बोले कल की अब हमारा बेटा है कल की अपनी स्टडी कंप्लीट करने के बाद अपनी कंपनी संभालेगा और ये गिफ्ट मेरी तरफ से अपने बेटे और बहु के लिए प्रतिक एक फाइल आगे करके बोले आदित्य जी तो बहुत हैरान हो रहे थे आखिर ये सब क्या हो रहा है आदिया आगे आकर रुद्र को एक बॉक्स देकर बोली और ये गिफ्ट आपकी बेटी के बड़े भाई के लिए देखो बेटा इसे लेने से मना मत करना कलकी की तरह आप भी मेरे बेटे हो तो अपनी मां का मान रख लो पी एलेस बेटा रुद्र उस बॉक्स को ले लेता अब प्रतिक ए आगे आकर बोली रुद्र बेटा तुम हमारे बेटे हो और बड़े दामाद भी मतलब दूल ही का भाई भी हमारे यहां दामाद ही होता है ये छोटा सा गिफ्ट तुम्हारे लिए पी एलेस बेटा लेने से मना मत करना आदित्य जी अपनी खुददारी दिखा कर बोले हमें ये सब नहीं चाहिए हमें सिर्फ हमारी प्यारी रीवा चाहिए भाई साहब आप किन पुरानी बातों में फसे हुए हैं जिस तरह हमारी बेटी आपकी हुई वैसे ही आपके बेटे अब हमारे है आप अपनी बेटी संभालेंगे तो आदित्य जी अब आप सिर्फ एक बेटी के बिना है और हम दो बेटों के पिता है रोमिल आदित्य जी के कंदों को पकड़ कर बोले रोमिल की बात सुनकर रीवा एक लंबी सीटी मारती है और खुश होकर बोली, पापा आज आपने करोड रुपे की बात कर दी, ये खुबी तो हर इंसान में होनी चाहिए अब तो मान जाए, समाधी जी, आध्या मुसकरा कर बोली दूसरी तरफ, किसी से फोन पर बात कर रहा था हे डियर विभा मैं कल मुंबई आ रहा हूँ, और साथ में तुम्हारे लिए एक सर्प्राइज भी लेकर आ रहा हूँ, ये समझ लो तुम्हारे खेलने के लिए एक खिलोने लेकर आ रहा हूँ, तुम उसके साथ जो चाहे वो कर सकती हो, बस तुम्हें उससे अपनी पहचान चुपा कर रखनी होगा, डॉन, टा वरी, माए हैंसम ब्रदर, आज तक आपने मुझे जो भी काम सोपा है, मैंने उसे बहुत ही शिद्दत के साथ पूरा किया है, और इस बार तो आप मेरे लिए एक खिलोने लेकर आ रहे हैं, तो मुझे उसके साथ खेलने में बहुत ही ज जरूर दोगी, अश्वर ने कहा, हाँ बिलकुल आप मेरे भाई हो मेरे हर क्राइम में मेरा साथ देते हो, तो आपके लिए इतना करना तो बनता है, ना, विभा हसते हुए बोली, एक प्रोमिस करो कि तुम उस खिलोने को कभी चैन्स से नहीं जीने दोगी, टुबी कंटिन कर नहीं दोगी थाप आप कर दो दोंक साथ जया कंटिरूंक अबाया नहीं करता हो, एकप प्रो दोगी, और को भूंभी नहीं, प्रोमिस अवरबागी टुबी था हितो पर chauff में वे में हो।